जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब? साथियों, एक और नई ब्लॉग्स वीडियो में आप सबका स्वागत है। लेकिन एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको देना चाहता हूँ, जो कि अपने देश के भविष्य के हित में है और हम सभी के हित में है। साथियों, अपने देश को तेज़ी से विकास करने में कुछ समस्याएँ हैं, कुछ बाधाएँ हैं, जो कि बाधा पहुंचाती हैं और तेज़ी से विकास होने नहीं देती हैं। वह क्या समस्याएँ हैं? सबसे पहली समस्या है अपने देश में फेक न्यूज। फेक न्यूज एक बहुत बड़ी समस्या है जो है, और यह समाज में बहुत गलत प्रकार का संदेश पहुंचाती है, जिससे बहुत नुकसान होता है और बहुत बड़ी समस्या है फेक न्यूज। दूसरी जो समस्या है, यह समस्या है लोगों की गलत सोच, शिक्षा, संस्कार और बुद्धि की कमी। यह दूसरी समस्या है। ठीक है, शिक्षा, संस्कार और बुद्धि यह ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि जो रेडीमेड बाज़ार में मिलती हो और ला के सभी को दे दी जाए। यह घर से माता-पिता के द्वारा, स्कूल में अध्यापक के द्वारा, संगी संघाती के द्वारा, दोस्तों के द्वारा सीखी जाती है। ठीक है, बाज़ार में रेडीमेड नहीं मिलती है। तो यह दूसरी बड़ी समस्या है, गलत सोच, शिक्षा, संस्कार और बुद्धि की कमी। तीसरी समस्या है अधिक जनसंख्या। अधिक जनसंख्या यह तीसरी समस्या है, क्योंकि इस पर कोई ठोस कदम अभी तक नहीं उठाया गया, जो कि इसको नियंत्रण करना बहुत ही ज़रूरी है देश के भविष्य के लिए। ठीक है, अधिक जनसंख्या बहुत बड़ी समस्या है अपने देश के लिए। इस पर कोई ठोस कदम उठाना बहुत ज़रूरी है। बहुत पहले ही उठाना चाहिए था इस पर, इसको कंट्रोल करने के लिए, लेकिन अभी तक कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया अपने देश में। यह तीसरी बड़ी समस्या है जो है अपने देश में। ठीक है, जो चौथी समस्या है, यह समस्या है साथियों अत्यधिक चुनाव सिस्टम। अधिक चुनाव सिस्टम अपने देश में बहुत ज़्यादा चुनाव होते हैं। इसमें अपने देश में अनेक प्रकार की समस्याएं उत्पन्न होती हैं, मतभेद पैदा होती है जनता में, समाज में, और इसमें देश का बहुत बड़ा नुकसान होता है, बहुत पैसा खर्च होता है और इससे समाज में बहुत अशांति आती है। अनेक प्रकार की आप समझ सकते हैं समस्याएं उत्पन्न होती हैं, जो कि मैं सब चीज़ नहीं बता सकता हूँ। ठीक है, अत्यधिक चुनाव सिस्टम यह नहीं होना चाहिए। जितने ही चुनाव कम होंगे उतने ही देश में ज़्यादा शांति रहेगी और देश का पैसा भी बचेगा। तो चौथी समस्या है अधिक चुनाव सिस्टम। पांचवी जो समस्या है जो बड़े पद पर हैं वह अपने कर्तव्य से विमुख हो जाते हैं। उनका कर्तव्य क्या है, उनको करना क्या चाहिए, वह अपने कर्तव्य से विमुख होकर अपने पद का मिसयूज करना, गलत फ़ायदा उठाना और दूसरों को भी अच्छे कामों में हस्तक्षेप करना, रोकना, यह पांचवी समस्या है। इस पर ध्यान देना चाहिए। जो बड़े पद पर बैठे हुए हैं उनका कर्तव्य क्या है, जो सही कर्तव्य है उसका ही पालन करना चाहिए। यह पांचवी बड़ी समस्या है। छठी जो समस्या है यह है अंधविश्वास। अंधविश्वास और लोगों की फिजूल खर्ची। ठीक है, जो पहले से गलत रीति रिवाज है उसको छोड़ देना चाहिए, जिसमें फिजूल खर्ची होती है उसको छोड़ देना चाहिए। जो अच्छी रीति रिवाज है उसको साथ में लेकर चलना चाहिए, जो अपने और अपने देश के हित में हो। ठीक है, इसको, इस पर ध्यान देना चाहिए। जैसे भी कि आप समझ सकते हैं, किसी की क्षमता है एक लाख खर्च करने की, वह शादी विवाह में पाँच लाख कर्ज लेके खर्च करते हैं। और कई ऐसे गांव में या कहीं भी आप देखते होंगे, किसी प्रदेशों में ज़्यादा कहीं पर कम रीति रिवाज है जो नुकसान पहुंचाती हैं। ठीक है, उस पर भी विचार करना चाहिए, इसको भी छोड़ देना चाहिए। यह छठी बड़ी समस्या है। ठीक है, सातवीं एक समस्या है साथियों, जो कि लोग जो है काम नहीं करना चाहते हैं और बैठकर खाना चाहते हैं। काम जो है रेगुलर करना चाहिए, काम नहीं जो भी है आप काम करने की कोशिश करो, ढूंढने की कोशिश करो, कुछ करने की कोशिश करो। परिवार में जितने सदस्य हैं, जो बच्चे पढ़ाई करने योग्य हैं पढ़ाई करें, जो काम करने योग्य हैं काम करें, अपने घर में, खेती में या बाहर कहीं नौकरी, सर्विस, बिजनेस जो भी है उनको करना चाहिए। बैठकर खाना नहीं चाहिए, क्योंकि कोशिश करें, अगर रोज़गार नहीं है तो कोशिश करें, कुछ ना कुछ काम ज़रूर मिलेगा, आप कोशिश करेंगे तो। बैठकर नहीं खाना चाहिए। और उसके साथ में जुड़ी हुई एक समस्याएं हैं जो कि छोटी-छोटी बातों को लेकर आप देखते होंगे लोग झगड़ा कर लेते हैं, लड़ जाते हैं, छोटी से छोटी बातों को लेकर, उसमें केवल नुकसान ही होता है। कभी छोटी बातों को लेकर झगड़ा करने से, विवाद करने से फ़ायदा हो ही नहीं सकता है, केवल नुकसान होता है। ऐसी कोई बातें हो तो उसको आपस में बैठकर, दोनों पक्ष बैठकर सुलझा लेना चाहिए, उसको जो है ख़त्म कर देना चाहिए, लेकिन आगे बात बढ़ानी नहीं चाहिए, इसमें केवल नुकसान ही होता है। ऐसी समस्याएं गांव में या कहीं भी आप देखते होंगे बहुत ज़्यादा देखने को मिलती हैं। यह सातवीं या आठवीं समस्या है। इस प्रकार से यही समस्या है जो देश को तेज़ी से विकास करने में बाधाएं पहुंचा रही हैं। ठीक है साथियों, बस यही समस्या है जो देश को विकास करने से रोकती है, तेज़ी से विकास में बाधा बनी हुई है। साथियों, हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। नमस्कार साथियों, जय हिंद।